जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का। देखिए, अगर rajasthan gk की जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न है वो वनलाइनर के लिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। पहला पार्ट आज हम यहाँ पे करेंगे और सारे जो जितने भी इसके पार्ट होंगे वो आपको एक प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप उस प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर जाकर आप बाकी के वीडियो भी देख सकते हैं। देखिएगा, पहला प्रश्न है, 2 फरवरी 2006 को नरेगा की शुरुआत देश के कितने जिलों में हुई थी? तो ये 200 जिलों में हुई थी। ध्यान रखिएगा, मैं आपका यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, जल्दी जल्दी आपको यहाँ पे सारा जो टॉपिक है, सारा मैटर है वो क्लियर कराने की कोशिश करूँगा। नरेगा को संपूर्ण देश में किस वर्ष लागू किया गया था? तो 2008 में किया गया था। राजस्थान भारत के कितने प्रतिशत भाग पर फैला है? तो ये 10.41 भाग पर फैला हुआ है। राजस्थान की उत्तर दक्षिण तक की लंबाई कितनी है? 826 किलोमीटर है। ठीक है, आप मुझे कमेंट में बताना पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है। कुल राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा कितनी है? तो ये कुल स्थलीय है 5920। रेड क्लिफ रेखा की राजस्थान में लंबाई यानी अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है? राजस्थान की 1070 किलोमीटर। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश में सर्वाधिक धात्विक खनिज मिलते हैं? तो वो कौन सा है? अरावली प्रदेश है। किस त्योहार पर गेहूं व बाजरे का खींच बनाया जाता है? तो ये बनाया जाता है आखा तीज के त्योहार पर। अगला प्रश्न, राजस्थान में भारत के कुल पशुधन का बाहुल्य है, कितना पशुधन है राजस्थान में? भारत का 6.78%। देखिए 678, ठीक है, याद रखिएगा, आसानी से याद हो जाएगा। नाचता हुआ पक्षी पत्थर की संदूक किस सभ्यता से प्राप्त हुई है? तो ये बैराठ सभ्यता से प्राप्त हुई है। भारत का सबसे बड़ा रेलवे मॉडल कक्ष कहाँ पर स्थित है? तो ये उदयपुर में स्थित है। कोटा के दशहरे मेले को प्राथमिकता या फिर सबसे ज़्यादा आकर्षण या सबसे ज़्यादा पहचान किस शासक के काल में मिली थी? तो कोटा के दशहरे को पहचान मिली थी उद-, उमेद सिंह के काल में। ठीक है, उमेद सिंह के काल में मिली थी। उदयपुर के हरियाली अमावस्या की शुरुआत 1899 ईस्वी में किस शासक ने की थी? तो हरियाली अमावस्या की शुरुआत फतेह सिंह के समय में हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, महावीर जी का मेला कब आयोजित होता है? तो ये चैत माह में आयोजित किया जाता है। बैराठ का वर्णन किस यात्री ने किया था? तो ये चीनी यात्री था हवेन सांग, इसने बैराठ का वर्णन किया था। सूरसेन नामक राजवंश का वर्णन किस प्रशस्ति में मिलता है? तो बयाना प्रशस्ति में सूरसेन, अ, नामक राजवंश का वर्णन मिलता है। वृहत संहिता में किनके पतन का वर्णन मिलता है? तो योद्धे जो होते थे उनके पतन का वर्णन मिलता है। कस्वां अभिलेख, कस्वा अभिलेख किस जिले में है? तो ये कोटा जिले में स्थित है। गाय के मुख वाले प्याले, तांबे के बेल किस सभ्यता से प्राप्त हुए हैं? तो ये कालीबंगा सभ्यता से प्राप्त हुए हैं। जितने भी प्रश्न है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। बाकी के वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डेली आपको वीडियो मिलेंगे वहाँ पे। पूर्वी राजस्थान व गंगा घाटी में प्रचलित होने वाली संस्कृति कौन सी थी? तो वो संस्कृति थी गणेश्वर। अगला प्रश्न देखिए, तरी रतन चक्कर के चिन्ह युक्त अलंकृत घड़े किस सभ्यता से मिले हैं? देखिए तरी रतन चक्कर से चिन्हित जो घड़े हैं वो बैराठ सभ्यता से मिले हैं। भारतीय महामरुस्थल का भाग है, देखिएगा महामरुस्थल का जो भाग है बाड़मेर, जैसलमेर और बीकानेर में है। नांदसा अभिलेख किस जिले में स्थित है? तो ये भीलवाड़ा जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, किस परियोजना से जयपुर, अजमेर, टोंक क्षेत्रों को जलापूर्ति की जा रही है? तो इन्हें बीसलपुर बांध परियोजना से जल मिल रहा है। दूध तलाई झील किस जिले में है? तो ये उदयपुर जिले में स्थित है। उदयपुर शहर से संबंधित झील है अमरकुंड, माछला मगरा, रुंडेला, ये जो है वो उदयपुर शहर से संबंधित है। पोल्ट्री फार्मिंग संबंधित है, तो ये मुर्गी पालन से संबंधित है। स्वास्थ्य सेवा का निःशुल्क नंबर क्या है? तो ये 108 है, ये स्वास्थ्य सेवा का निःशुल्क नंबर है। अगला प्रश्न देखिए, अगला जो प्रश्न है, देश में उपलब्ध जल का कितने प्रतिशत राजस्थान में है? यानी 1% राजस्थान में है। सुख सागर, काला सागर ये तालाब कहाँ पे है? सवाई माधोपुर में स्थित है। मुथाना, दांतीवाड़ा, हेमावास ये कहाँ पे है? पाली जिले में स्थित है। अब देखिए, सेना पानी तालाब किस जिले में है? तो ये तालाब चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। अगला प्रश्न, सरेरी खारी मेजा बांध किस जिले में है? ये भीलवाड़ा जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, पद्मिनी वानकिया मुरालिया तालाब किस जिले में है? तो ये चित्तौड़गढ़ जिले में है। हिंडोली, कीर्तिमोरी, बरडा, रिडोला तालाब किस जिले में है? तो ये बूंदी जिले में स्थित है। बागोलिया तालाब किस जिले में है? तो ये उदयपुर जिले में स्थित है। जाजली, अचलावदा, सांकथली, तेज सागर, गंधेर, खेरोट, रायपुर ये जो तालाब है वो प्रतापगढ़ में स्थित है। गढ़सी सागर झील आप सभी को पता है, बहुत बार पूछी जाती है, जैसलमेर में स्थित है। अगला प्रश्न, एडवर्ड झील ये डूंगरपुर में स्थित है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। नागतलाई, जुग्गर, ममचेड़ी, नीदर झील ये करौली में स्थित है। अजीत सागर बांध झुंझुनू में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, जय सागर, विजय सागर ये अलवर में स्थित है दोनों ही। अगला प्रश्न देखिए, प्रताप सागर बांध किस जिले में स्थित है? तो प्रताप सागर झील जो है ये जोधपुर जिले में स्थित है।
छापवाड़ा झील ये जयपुर में स्थित है। अगला प्रश्न, 1520 में सर्वप्रथम जोधपुर में नाड़ी का निर्माण किसने करवाया था? तो ये जोधपुर के राजा थे राव जोधा। अगला प्रश्न, अपराजित परीक्षा ग्रंथ में बावड़ियों के कितने प्रकार बताए गए हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये चार प्रकार बताए गए हैं बावड़ियों के। स्वरूप सागर झील किस जिले में है? तो ये उदयपुर जिले में स्थित है। स्वरूप सागर झील उदयपुर जिले में स्थित है। वर्तमान में राजपुताना के किस परंपरागत जल संरक्षण का उपयोग इराक में किया गया है या फिर इराक में अपनाया गया है? तो ये खड़ीन जो प्रणाली थी इसको इराक में अपनाया गया है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न देखिए, 1660 में निर्मित महामंदिर झालरा का प्रसिद्ध है, यह किस जिले में? देखिए झालरा महामंदिर जोधपुर में स्थित है। राज्य सरकार ने किस वर्ष प्रारंभिक शिक्षा, कृषि, चिकित्सा, स्वास्थ्य, महिला एवं बाल विकास, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग, पंचायती राज व्यवस्था को सौंप दिए थे? तो ये 2010 में सौंपे गए थे। तालाब शाही देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तालाब शाही कहाँ पे स्थित है? धौलपुर में स्थित है। कालख सागर झील कहाँ पे है? ये दौसा में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, नरेगा की शुरुआत कब हुई थी? ये हुई थी 2 फरवरी 2006 में। नरेगा का नाम बदलकर मनरेगा या फिर महानरेगा किया गया था, ये 2009 में किया गया था। अब देखिए रेल मंत्रालय ने 21 महिला ट्रेन चलाई है, उनका नाम क्या है? मातृभूमि के नाम से चलाई गई है। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न, किस वर्ष प्रदेश के सात जिलों में महिला विकास कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी जिनका विस्तार अब सभी जिलों में हो गया? तो ये किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। राजस्थान राज्य महिला आयोग का गठन हुआ था पंद्रह मई उन्नीस सौ निन्यानवे में। अगला प्रश्न देखिए, राज्य महिला आयोग की संरचना अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे की किस धारा में वर्णित है, यानी उसके अंदर कितने सदस्य होंगे, ठीक है, और अध्यक्ष सहित कितने होंगे, ये धारा तीन में वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न देखिए, राज्य महिला आयोग की संरचना बताइए, यानी इसके अंदर एक अध्यक्ष और तीन सदस्य, कुल कितने होंगे? चार व्यक्ति होंगे। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में महिला निदेशालय का गठन कब हुआ था? ये 2007 में महिला निदेशालय का गठन किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, जिला महिला सहायता समिति किसकी अध्यक्षता में गठित की गई थी? तो ये गठित की जाती है तो ये जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में गठित की जाती है। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005 किस वर्ष लागू हुआ था? तो ये 2006 में लागू हुआ था। किशोरी शक्ति योजना में कितने वर्ष की बालिकाओं के लिए संचालित है? ये किशोरी शक्ति योजना 11 से 18 वर्ष की बालिकाओं के लिए संचालित है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न देखिए, मुख्यमंत्री सात सूत्रीय महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो ये बजट 2009-10 में इसकी घोषणा हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, अगला जो प्रश्न है, उन्नीस चौरासी में महिला विकास कार्यक्रम प्रदेश के सात जिलों में, किन सात जिलों में शुरू किया गया था? तो ये उन्नीस सौ चौरासी में जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, कोटा, भीलवाड़ा, बांसवाड़ा और अजमेर में शुरू किया गया था। अगला प्रश्न, महिला स्वयं सहायता समूह कार्यक्रम उन्नीस सौ सतानवे अठानवे में किया गया था। प्रियदर्शिनी आदर्श स्वयं सहायता समूह है योजना के तहत अमृता पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? तो ये दो हज़ार पाँच में शुरू की गई थी। अमृता पुरस्कार योजना दो हज़ार पाँच में शुरू की गई थी। पांच सूत्रीय महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम कब शुरू हुआ था? दो हज़ार ग्यारह में शुरू हुआ था। तो वो पांच सशक्तिकरण कार्यक्रम कौन कौन से थे? उसमें से पहला है कक्षा दस तक शत प्रतिशत बालिकाओं का ठहराव, शिशु विवाह की पूर्ण समाप्ति, एक है संस्थागत प्रसव की सुविधा, एक है इक्कीस जो जन्म दर है वो इक्कीस प्रति हजार तक लेकर आना, एक है महिलाओं के लिए स्वरोजगार के अवसर सृजित करना। ये पांच सूत्रीय कार्यक्रम निर्धारित किए गए थे। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में बालिकाओं की संख्या में गिरावट रोकने के लिए कौन सी योजना चलाई जा रही है? यह है मुख्यमंत्री बालिका संबल योजना। मीराबाई के विवाह के कितने वर्ष बाद उनके पति भोजराज की मृत्यु हो गई? तो वो तो सात साल बाद में भोजराज की मृत्यु हो गई थी। जैथाना डूंगरपुर क्यों प्रसिद्ध है? देखिए जैथाना डूंगरपुर में ये किसके लिए प्रसिद्ध है? लकड़ी की मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। मोलेला के अतिरिक्त टेराकोटा के केंद्र माने जाते हैं, तो मोलेला के अतिरिक्त अलवर और बाड़मेर को भी टेराकोटा का केंद्र माना जाता है। रामसागर झील कहाँ पे है? धौलपुर में है। रायपुर बांध सीकर में स्थित है। तलवाड़ा झील हनुमानगढ़ में स्थित है। जैतपुरा बांध भीलवाड़ा में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, मोती झील किस जिले में है? तो ये भरतपुर में है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। शिवपुर हेड झील कहाँ पे स्थित है? तो ये गंगानगर में स्थित बताई गई है। देखिए परंपरागत जल संरक्षण की विधि है, तो टांका, कुंड और खड़ीन ये तीनों ही परंपरागत जल संरक्षण की विधि है। बरनाला यूप किस जिले में स्थित है? तो ये जयपुर जिले में स्थित है। सामोली लेक किस जिले में है? तो ये उदयपुर में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, बिजोलिया शिलालेख किस जिले में है? तो ये भीलवाड़ा में है, सभी को पता है। मजार ए फकरी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। गलियाकोट, गलियाकोट कहाँ पे है? डूंगरपुर में। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम कब शुरू हुआ था? तो ये काफी बार पूछा जाता है, उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में शुरू हुआ था। दूध तलाई झील उदयपुर में स्थित है। किस मानसून से राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो बंगाल की खाड़ी का जो मानसून होता है उससे सर्वाधिक वर्षा होती है। अगला प्रश्न देखिए, अगला जो प्रश्न है, एक छब्बीस किस्म के मनके, छब्बीस किस्म के मनके कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो ये आहड़ से प्राप्त हुए हैं।
कुषाणों की शक्ति को नष्ट करने वाला जनपद कौन सा था? तो ये योधेय जनपद था। महावीर जी का मेला कब लगता है? तो ये चैत्र माह में लगता है, शुक्ल एकादशी से वैशाख कृष्ण द्वितीया तक। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। राजस्थान राज्य परिवहन निगम की स्थापना काफ़ी बार पूछा गया है, एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ को हुई थी। देखिए राजस्थान में पहली रेलगाड़ी कब संचालित की गई थी? अठारह सौ चौहत्तर में। आहड़ को किस शताब्दी में आघाटपुर कहा जाता? तो ये दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी में आघाटपुर कहा जाता था। देखिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। शक जाति के शासकों को प्रांत के मुखिया हेतु किस शब्द का प्रयोग किया जाता था? तो शक जाति के जो शासक होते थे वो प्रांत के मुखिया के लिए क्षत्रप शब्द का यूज करते थे। देखिए बाकी के वीडियो आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएंगे, प्ले लिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। विश्वेश्वर नाथ रेव किस रियासत का इतिहास लिखा था? इन्होंने मारवाड़ का इतिहास लिखा था, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। सर्वाधिक और न्यूनतम दैनिक तापांतर जैसलमेर और चूरू में पाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है सम्राट अशोक का भाब्रू शिलालेख किस पहाड़ी से प्राप्त हुआ था? ये बीजक डूंगरी से प्राप्त हुआ था। सात अग्निवेदिकाओं के साक्ष्य किस सभ्यता से मिले हैं? ये कालीबंगा से मिला था। बयाना का प्राचीन नाम क्या है? श्रीपंथ है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। बनास बेसिन अपवाह तंत्र का उच्चावच यानी सबसे ऊंचा हिस्सा है नौ सौ मीटर। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, बाकी के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो आपको प्लेलिस्ट के अंदर वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है, तो वहां पर जाकर आप देख सकते हो। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।